जैहिन साथ यो स्वागत है आपका हमारी योटूब चैनल में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम भोगुल से सम्मंदित महत्रपूल प्रस्ण पढ़ने वाले हैं और यह जो प्रस्ण होंगे यह ट्रिकी प्रस्ण होंगे जी हां दोस्तो आज हम आपको ट्रिक बताएंगे औ ठीक है और उत्तर कैसे याद रखना है वो हम आपको बताएंगे आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है वीडियो को लाइक करना है और शेयर जरूर करना है ठीक है बैल आइकन को जरूर दमाई स्टार्ट करती है आज का यह वीडियो भारत में सरवादिक वर्षा कहां ह होती है अब इसको कैसे याद करना है जिनके मुह से मौसन मतलब मुह से राम निकलता है राम निकलता है वहां तो वर्षा होगी है ना मौसन राम सरवादिक वर्षा होती है इस प्रकार से याद भी करना है हमें बायु मंदल की किस परत में मौसम संबंदी घटना होती है जी बहुती रहती हैं ? तो कुछ परत में होती है। छोब मंडल सबसे निचली परत मानी जाती है औरमसमसंबंदी को गटना हो जाती है विवक्ति अगर उसमें जानवाली हानी हो जाती है तो ऍहनों खोब होता है । बड़ा खोब हो रहा है। ऐसा हो पुरानी की बात हो रही है, आपको उत्तर बताना है, उत्तर होगा अरावली, अब अरावली मतलब पुरानी पूछा गया है, पुरानी मतलब अरबों साल पुरानी, है ना, तो यहाँ देखना है आप, इतना बंद कर दो, अरब, अरब देख रहा है, अरबों, तो पुरानी प्रवतमाला कौन सी हो जाएगी अरावली क्योंकि अरवों साल पुरानी की बात हो रही है तो अरावली हो जाएगी क्या याद करना है याद होता ही जाएगा आपको पूर्व का मैंचेस्टर किसे कहा जाता है जी न दोस्तों पूर्व का मैंचेस्टर तो कहा जाता है ओसाका को अब ओसा आपने एक नाम शुणा गवा ओसो ओसो नाम सुना है कि नहीं सभीने सुना हो engagements अब औसो सुपर्मेन थे क्या हैं सुपर्मेन तो सुपरमेन है ओसो तो मैंचेस्टर किसे कहा जाएगा ओसाका को है ना पूर्व का मैंचेस्टर याद भी करते जाना है चंदग्रण कब होता है जल्दी से बटाएं कमेंटर में चंदग्रण कब होता है तो दोस्तो चंदगरण होता है जब प्रत्वी सूर और चंदरमा के क्या होती है बीच में आ जाती है जब प्रत्वी सूर और चंदरमा के बीच में प्रत्वी आ जाये तो क्या होगा चंदगरण याद रखते हैं पूछा याता है एकजाम है और गलत भी करके आती हैं लोग सुन्दर बन डेल्टा कौन सी नदियां बनाती हैं जल्दी से कमेंट में लखें उत्तर हो जाएगा गंगा और ब्रह्म पुत्र अब देखना गंगा और ब्रह्म पुत्र अपने नाम सुना होगा गंगा नदी और ब्रह्म पुत्र नदी दोनों ही नदिये हैं हमारे देश की बहुत सुन्दर नदियां हैं तो सुन्दर बन डेल्टा कौन सी नदियां बनाएंगी गंगा नदी और ब्रह्म पुत्र नदी याद रखते हैं न महत्पून है और ब्रह्मपुत्र नदी में माजुली दीप है विस्तो का एक मात्र नदी दीप है सबसे बड़ा है ना तो माजुली दीप है ब्रह्मपुत्र नदी में ये भी याद रखना है भूकम्प की तीबरता की माप किसे यंतर से मापी जाती है जल्दी से कमेंट में लखें भूकम्प की तीबरता की जो माप है वो मापी जाती है सीसमोगराप से अब एक बात बताओ कि जब भूकम्प आएगा और आपके उपर कुछ गिर जाए है ना आपके घर में इतीर गिर जाए कुछ गिर जाए तो आपका क्या होगा चेहरा बिगड़ जाएगा और चेहरा बिगड़ेगा तो आप क्या देखो कि सीसे में देखो कि कितना बिगड़ गया है माप करोगे कि नहीं करोगे करोगे तो भूकम की तीब्रता का जो यंत्र है वो काई से मापा जाएगा सीशमोगराप से क्योंकि भूकम पाएगा लोगों की उपर गिर जाती हैं कई कुछ पेल गिर जाती है या मकान गिर जाता है तो उसका चहरा बगड़ जाता है तो सीशे में देखते हैं सीसे में नहप करते हैं कौनसी नदी डेल्टा नहीं बनाती जहां जंदी से बताएं उत्तर हो जाएगा डेल्टा नहीं बनाती तो नर्वदा नदी नर्वदा नदी है जो डेल्टा नहीं बनाती तो नर्वदा नदी कहां से निकलती है मत्य प्रदेश के अमर कंटक से बिस्तु का सबसे उचा जवाला मुखी परवत है तो बिस्तु का सबसे उचा जवाला मुखी परवत है कोटो पैक्सी कौँचा है कोटो पैक्सी अब पैक्सी हम बोल ला है तो पैक्सी से आपको पैप्सी तो नहीं सुना पड़ रहा है पैपसी सुना पड़ रहा होगा, अब जो आला मुखी की बात करें अगर, तो जो आला मुखी की ऐसा रहता है, इस प्रकार से रहता है, ऐसे करके, ऐसे, और पैपसी की बाटल भी ऐसे ही रहती है, आपने देखी होगी यहां से, और यहां से होगी सक्री सक्री और यहां के ऐस से पैक्सी किस गती के कारण प्रथवी पर दिन रात होते हैं जल्दी से कमेंटर में लखें किस गती के कारण होते हैं गूर्णन गती के जी हाँ दूस्तों गूर्णन गती के कारण दिन रात होते हैं याद रख देना और परिक्रमन गती के कारण क्या होते हैं रितू परिवर आ जाता है तो क्या होगा सूर ग्रान होता है याद रख लेना है ना महतुंपूरा ओजौन परत किस बाईू मंडल परत में पाई जाती है तो वोस। पाई जाती है समतमंधल में अब एक बात बताना कि जो ओजोन परत है आपने पड़ा होगा कि जो ओजोन परत है सूर से आने वाले पराब्यगनी या हानिकारक जो किरने होती है उनको रोक लेती है मतलब जो ताप है उसको क्या कर देती है समान करती है तो ओजोन परत कहां पाई जाएगी समताप मंडल में क्योंकि ये क्या करती है ताप को सम कर देती है है ना सम कर देती है पराबैगनी करणों को रोग लेती है तो ये समताप मंडल में पाई जाएगी इस परकार से याद करना है आपको थोड़ा सा रिलेट करके और एक question most important है पूँचा ही जाता है ठीक है next देखें दक्षण धुरब पर पहुंचने वाला प्रथम बैक्ति कौन था दक्षण धुरब पर जल्दी से बताएं पुत्तर हो जाएगा एमोंड सेन एमोंड सेन दक्षण धुरब पर पहुंचना बहुत कठन बात है और प्रथम बैक्ति जो पहुंचा था वो एमोंड सेन पहुंचा था क्या से पहुंचा था देखो इसका क्या हो गया मुंडा जो है सनक गया बोलते ना कुछ लोग बोलते मेरा मुंडा सनक गया मुंडा इसका सनक गया और यह कहां पहुँच गया दक्ष्णी धरोप पहुँच गया इस प्रकार से याद भी करो बिस्टु की सबसे मीठे पानी की जील आपको बतानी है तो मीठी सुपारी आती है तो बिस्तु की बिस्तु में चलती है और वो मीठी सुपारी तो बिस्तु की सबसे मीठे पानी की जील कौन सी होगी सुपीरियर सुपारी से हम सुपीरियर याद कर लेंगे ठीक है कौन सा उध्यान सेर के संरक्षन के लिए प्रिश्द है सेर के सबसे निकटका गरह कोंसा है तो प्रत्वी के सबसे निकटका गरह है सुक्र है कि प्रत्वी के निकट का ग्रह सुक्र है याद रखो ऐसे विस्ट की सबसे बड़ी जील कौनसी है विस्ट की सबसे बड़ी जील आपको बतानी है तो वो है कैस पियन सागर अब एक बात बताना कि जो जील है यह बहुत बड़ी जील है यहाँ से अब आपको पानी पीना है तो कैसे पीन, देखो कैसे पीन, तो कैस पीन, विस्ट की सबसे बड़ी जील में, पानी कैसे पीन, तो कैस पीन सागर हो जाएगी, विस्ट की सबसे बड़ी जील है, याद रखो पाक जलसंदी किसको जोड़ती है, पाक जलसंदी किसको जोड़ती ह तो इसका सही उत्तर आपने कमेंट में लिखतीया होगा इसका उत्तर है दोस्तो पाक जलचंदी जोडती है मननार एबन बंगाल की खाड़ी को मननार एबन बंगाल की खाड़ी को मननार की खाड़ी एबन बंगाल की खाड़ी को जोडती है पाफ जल्चन्दी कई बार पुछा गया है स्वारमंडल में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है सबसे बड़ा जो ग्रह है दोस्तो वो है ब्रहस पती अब इसमें क्या याद रखना ब्रहसे क्या होगा ब्रहसे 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 ब्रहस मतलब बड़ा तो सबसे बड़ा ग्रह ब्रहद ब्हार का सोक किस नदी को कहा जाता है उत्तर बताएं जल्दी तो इसका सही उत्तर होगा ब्हार का सोक कहा जाता है दोस्तों को सी नदी को को सी नदी को कहा जाता है को सी नदी को कहा जाता है को सी नदी को ब्हार का सोक कहा जाता है का निए न और रात बरावर कहां होते हैं आपको पता होगा कहां पर होते हैं भूमद्द्रेखा पर कहां पर भूमद्रेखा या विसुगत्रेखा पर होते हैं अब एक बात बताना कि जे हमारी प्रत्वी है प्रहा से भूमद्रेखा है तो दिनराद कैंसे होंगे बराबर होंगे, क्योंकि इस साइड भी बराबर, इस साइड भी बराबर, दिनराज बराबर होंगे, भूमत रेखा या विशुवत रेखा पर हमेशा question पूछा जाता है, ठीक है, बायू मंडल की किस परस से रेडियो तरंगे परिवर्तित होती है, ये question हमेशा पूछा जाता तो आयन और फिर जायन, आयन फिर जायन, तो रेडियो तरंगे कहा परिवर्तित होती है, आयन मंडल से और आयन से फिर जायन, ऐसे होती है कि रेडियो तरंगे जे आयन और फिर यहां से जायन, तो आयन जायन, याद रख लेना, इस परकार से याद होना चाहिए, आपको ब जल्दी से कमेंटर में लखें बादिपूर जो राष्टियान है करनाटक में अब अब बास पता नहीं किसी को बांध ना है तो नाटक करने पढ़ेंगे तो बादिपूर राष्टियान कहा होगा करनाटक में इस प्रकार से याद भी करो भारत का दक्षनतव बिंदु कौन सा जल पर जल पर जल है तो यहां भी जल होगा फिर जल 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 एंजल जल पर पात और यहां भी जल पर पात तो यह आपको याद रख दिना है ठीक है उंचा जल पर पात है बिस्टुका हीरा कुंडबांद किस नदी पर बना है जल्दी से कमेंट में लेके हीरा कुंडबांद उत्तर हो जाएगा महान नदी पर बना है सबी को पता है अगर आपको क्या बनना है? हीरा, हीरा क्या सा होता है? महान होता है, तो हीरा कुंडबांद किस नदी पर बनना होगा? महान नदी पर, है ना? क्योंकि अगर महान बनना है, तो हीरा जैसा तपना पड़ेगा पहले, तो हीरा कुंडबांद महान नदी पर, इस परकार से याद करना है है ना और ये उडिसा में बना है और सबसे लंबा वांद भी है ये भी याद रखो बंसपत्यों एवं जीवजन्तूं का जीवास में कैसी चट्टानों में पाए जाता है ये बहुत ही महत्पूर है जी हां दोस्तों बहुत ही महत्पूर है तो मेठे पानी की यहां पर बात हो रही है तो मीठे पानी की बात बोलर तो मीठे बोल बोलना चाहिए इस प्रकार से रिलेट कर लो और यह याद हो जाएंगे संसार की छट किसको कहा जाता है संसार की जो छट कहा जाता है वो कहा जाता है दोस्तों पामीर के पठार को कौन से पामीर कि पठार को संसार की छत कहा जाता है और हम छत क्यों ढालते हैं क्योंकि पानी न गिरे क्या न गिरे पानी गिरता है इसलिए क्या करते हैं और पामीर जब हम लेते हैं नाम तो यह से सुना पड़ता है यह से पानी नाम ले रहे हूं तो संसार की चत पामीर के पठार को कहा जाता है यासे याद भी करो भारत का पिट्सबर्ग किस सहर को कहा जाता है जल्दी से बताएं पिट्सबर्ग कहा जाता है दोस्तों किस सहर को उत्तर हो जाएगा इसका जमसेद पुर्गू जमसेद पुर्गू कहा जाता है पिट्सबर अब आप देख रहे होंगे, कि अगर कोई रोड पे पीटने लगे, क्या करने लगे, पीटने लगे तो क्या हो जाता है, जाम लगता है, तो पिट्सवर्ग जमसेतपुर को पहा जाता है, ऐसे याद करो, विसका सबसे बड़ा प्रायदीप कुन सा है, तो सबसे बड़ा प्र याद रखना थें न में तो टिन का सरवाद इंतां बूंगरह لاलगारे केसी कहा जाता है सई बीमद लालग dual करा मंगल्या को car जाता है मंगल्ग्राइ को सढ़ारत पड prefer ब्रियोजना किस नदी पर बनाई गई तो दोस्तो आप सरदास्तरोवर के बारे में जानते होंगे सरदास्तरोवर जी सरदार पटेल साब से पचित होंगे सरदार पटेल जो नरम व्यक्ती थे बहुत नरम तो सरदास्तरोवर जो परियोजना है या सरदास्तरोवर जो बांध है बिख्यात का नामसे बिख्यात कौनशा सह़र है इस प्रकार से दोस्टो हमने भोगर की कुछ प्रस्णों को यहां पर पढ़ने का रियास किया कुछ मैंने ट्रिक बतायी आपको याद करने की, आपको कितनी क्वेस्चन याद हुए आप ज़रा कमेंट के माद्यम से बताएं और ये वीडियो कैसा लगा ये भी आपको लिखना है कमेंट के माद्यम से आँगे आने वाले बहुत सारे ऐसे ही वीडियो होंगे अगर आप कमेंट में लिखते हैं कि सर ऐसे प्रस्ण हमें याद होते हैं ऐसे में हमारा टेस्ट भी होता है, प्रस्ण भी याद होते हैं, सारी की सारी प्रिक्रियां एक साथ चल रही हैं, तो आपको कमेंट के माध्यम से लिखना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, वीडियो को सेर करना होगा, और कमेंट में जरूर बताना होगा कि सर बहु तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही जय हैं सब्सक्राइबस को